Surya Pratap Shahi sir, अ, अ, Ram Mandir को लेकर तमाम स्टेटमेंट्स आ रहे हैं। अभी बलिया के एक विधायक सुरेंद्र सिंह का बयान है, उन्होंने कहा कि जरूरत पड़ी तो कानून हाथ में रखकर मंदिर बनाएंगे।
इसके संदर्भ में मैंने सुना नहीं है कि उन्होंने क्या कहा है, इसलिए मैं कोई टिप्पणी करना नहीं चाहता।
लेकिन जिस तरह से विवाद बढ़ रहा है, अ, त-, तमाम बयान आ रहे हैं, आपको लगता है कि Ram Mandir अब देरी होगी तो जनता में नाराजगी पैदा होगी?
नहीं, ये देश की, के लोगों की इच्छा है कि Ram Mandir जल्दी बने, इसके बारे में जितना जल्दी निर्णय हो जाएगा उतना अच्छा होगा।
सर, एक, एक, एक अंतिम सवाल, कृषि मंत्रालय ने एक पार्लियामेंट्री कमेटी को एक रिपोर्ट सौंपी है, उसमें ये कहा गया है कि नोटबंदी से किसानों पर बुरा असर पड़ा है। आपको लगता है कि यूपी में जिस, अ, जिस तरह से करोड़ों की संख्या में किसान हैं, उन्हें दिक्कत जरूर थी नोटबंदी को लेकर, वो, वो खाद नहीं खरीद पा रहे थे, बीज नहीं खरीद पा रहे थे?
नहीं, उत्तर प्रदेश में कोई इस तरीके की दिक्कत नहीं हुई। उत्तर प्रदेश में पिछले साल जो है वो सत्रह लाख मीट्रिक टन खाद्यान्न उत्पादन बढ़ा है और हमारी प्रोडक्टिविटी भी बढ़ी है, इसलिए मैं नहीं समझता कि 2017-18 में उत्तर प्रदेश के भीतर किसी इस तरीके का कोई एडवर्स इफेक्ट गया है।
आपसे बात करने के लिए शुक्रिया।
धन्यवाद।
कैमरामैन राहुल के साथ पुष्कल, Bharat Samachar, दिल्ली।
और यूपी में।